हलो दोस्तो सक्ति फार्मा यूट्यूब चैल में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Most Important Topic Drug and Cosmetic Act के अंतरगत आने वाले सैड्यूल्स के बारे में दोस्तो सैड्यूल्स से रिलेटिड दोसे चार कोस्चन्स हर फार्मेसी रिलेटिड एक्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तो आज हम आपको ट्रिक के माध्यम से सैड्यूल्स याद कराने वाले हैं दोस्तो मुझे पूरा विश्वास है कि ये वीडियो देखने के बाद आप सैड्यूल्स कभी नहीं भूल पाओगे दोस्तो अगर आप हमाई चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और विडियो को अंतर चरूर देखेगा चलिए अब हम डिसकस करते हैं ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट नहीं अंतरगत आने वाले सैड्यूल्स के बारे में ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट दोस्तो 1940 में बन कर त्यार हो गया था और जबकि ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक रूल्स नइनटीन फॉर्टि फाइब से इंप्लिमेंटेशन में आया था चलिए अब हम देखते हैं कट देख्ते हैं सैड्यूल ए schedule A schedule A दोस्तो हमें याद करना है performa for application forms तो ये दोस्तो याद करने के लिए हम सीधा याद रखेंगे schedule A यानि performa for application forms दोस्तो जब हम किसी institution या college में जाते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है application form फिल अप करना पड़ता है ओके तो दोस्तो schedule A सीधा याद रखेंगे performa for application forms चलिए schedule B देखते है schedule B rates of fees for test and analysis दोस्तो college में admission लेने के बाद हम क्या करते हैं fees देते हैं तो उसी से related हम याद रखेंगे यानि schedule A performa for application and schedule B यानि fees से related है तो schedule B हो जाएगा rates of fees for test and analysis चलिए schedule C देखते हैं schedule C list of biological products and special products example toxins, sera, antigen तो दोस्तो schedule C के अंतरगत list of biological products and special products example toxins, sera, antigen अधी आते हैं चलिए दोस्तो schedule C बन देखते हैं schedule C बन तो schedule C के अंदर list of biological products और दोस्तो schedule C बन के अंतर गताएगा list of special products ओके चलिए schedule D देखते हैं दोस्तो schedule D यानि list of drugs exempted from provisions of import तो दोस्तो इसको याद करने का तरीका है schedule D से related आप सिर्फ exempted याद रखिएगा क्योंकि schedule D और exempted के last में D आता है तो schedule D से related exempted आप याद रखेंगे तो याद को याद हो जाएगा schedule D यानि list of drugs exempted from provisions of import ओके चलिए schedule E1 schedule E1 तो schedule E1 है तो दोस्तो E for enemy याद रखिया E for enemy तो दोस्तो हमारी body के लिए enemy क्या होता है हमाई body के लिए enemy यानि दुश्मन poisons होता है हमाई body के लिए poisons एक enemy की तरह काम क्या schedule E1 के अंदर अगत list of poisons substances चलिए schedule F schedule F याद करते हैं दोस्तो schedule F schedule F के अंदर गाता है minimum requirement for operating and running blood bank तो दोस्तो schedule F को याद करने के लिए हमें LT याद करना है LT मतलब lab technician ठीक है तो lab technician क्या करता है दोस्तो blood bank में lab technician blood bank में posting रहती है lab technician की ओके तो दोस्तो schedule F को relate करिए LT से और LT related होता है blood bank से ओके तो schedule F के अंदर गात क्या आएगा दोस्तो minimum requirement for operating and running blood bank यह तो आपको पता ही है दोस्तो blood bank को running करने के लिए LT ही काम आता है चलिए schedule F1 F1 देखते हैं दोस्तो schedule F1 को A&M से related करिए दोस्तो A&M आप जानती है क्या करती है A&M vaccination लगाती है तो schedule F1 को A&M से related करिए और A&M क्या करती है vaccination लगाती है तो schedule F1 के अंदर गत list of vaccines and sera Okay चलिए schedule F2 देखते हैं तोusan schedule F2 को आप इन्हेक कर दीए बाड बाइस से rating चलिए कि आपको पते हैं surgical dressing करते हैं बाड वाइस ही करते हैं surgical dressing okay so schedule F2 याद करेगे standard for surgical dressing अब देखते हैं last सेड्यूल एफ तिरी तो सेड्यूल एफ तिरी यह आपको याद करना है स्टेंडर्ड फॉर अंबलीकल टेप्स यह आपको याद हो जाएगा अब देखते हैं schedule ff okay schedule ff तो ff ff means आप समझ लीजिए double focus यानि focus focus double focus तो दोस्तों हम double focus किस से करते हैं double focus तो focus हम करते हैं आखों के द्वारा ओके आखे हमारे related होती है ophthalmic से related ठीक है आपको पता ही है आई preparations को हम ophthalmic कहते हैं तो schedule ff यानि double focus तो यह हमें याद करना है only standard for ophthalmic preparations ऐफफ याद आते ही आपको double focus याद आएगा और double focus किस से करते हैं आखों से और आखों की जितने भी preparations होती हैं यह तो आपको पता ही है ophthalmic preparations होती है तो I hope that आप schedule ff कभी नहीं बूल पाएंगे schedule ff means हो गया standard for ophthalmic preparations यह schedule g देखते हैं यह आपको learn करना है schedule g और आपको याद भी होगा यह तो list of drugs used under medical supervisions example anti-cancer drugs insulin, metformin, etc तो इस तो schedule g के अंतरगत वो drugs आती हैं जिनका treatment हम under medical supervision में करते हैं जैसे की anti-cancer drugs insulin, metformin तो schedule g के अंतरगत list of drugs used under medical supervision only चलिए schedule h schedule h most important है यह आपको याद ही होगा यह तो बहुत ही important है schedule h इसके अंतरगत क्या आता है तो list of prescription drugs is the anti-depresent analgesic etc तो schedule h के अंतरगत prescription दवाई आती हैं जो की prescription के बगएर आपको कहीं नहीं मिलेंगी तो यह तो आपको यादी होगा और याद होना भी चाहिए as a pharmacist okay schedule j schedule j relate करिए जानलेवा से schedule j यानि जे फोर जानलेवा याद रखिए बस आप आपको ये schedule अपने आप ही याद हो जाएगा जे फोर जानलेवा तो इसके अंतरगत क्याएगा list of incurable disease example HIV asthma cancer यानि इसके अंतरगत वो drugs आती है sorry इसके अंतरगत वो disease आती है जो incurable होती है यानि list of incurable disease जो curable नहीं होती जैसे की HIV asthma cancer और ये इतना याद रखिए जानलेवा बीमारिया इसके अंतरगत आती है तो schedule j j means जानलेवा तो इसके अंतरगत जानलेवा disease आती है list of incurable disease याद रहेगा ये भी चलिए schedule k देखते है schedule k drugs exempted from provisions of manufacturing तो दोस्तो ये भी आपको exempted schedule है इसको भी याद रखिए drugs exempted from provisions of manufacturing बस दोस्तो आपको इतना याद रखना है schedule d exempted from import था और इसमें आपको याद रखना है drug exempted from provisions of manufacturing चलिए schedule m schedule m schedule m से relate करिए आप gmp को schedule m gmp याद रखिए बस जहां भी schedule m आए आप gmp आपके दिमाग में आ जाना चाहिए schedule m यानि gmp तो यह क्या होता है good manufacturing practice of pharmaceutical product schedule m के अंतरगत good manufacturing practice of pharmaceutical product चलिए next देखते है schedule m1 schedule m1 में क्या आएगा दोस्तो good manufacturing practice for homeopathic medicines schedule m1 में homeopathic medicines आती है gmp for homeopathic medicines schedule m याद रखिए schedule m यानि good manufacturing practice of pharmaceutical products इसमें pharmaceutical products आ जाएगे सभी और जबकि m1 में good manufacturing practice for homeopathic medicines चलिए next देखते है schedule m2 schedule m2 में क्या आएगा good manufacturing practice for cosmetic preparations तो यह आप learn करने पढ़ेंगे आपको schedule m यानि schedule m में good manufacturing practice for pharmaceutical products and schedule m1 में good manufacturing practice for homeopathic okay homeopathic medicines schedule m2 good manufacturing practice for cosmetic preparations चलिए next देखते है schedule m3 schedule m3 में क्या होगा good manufacturing practice for medical devices okay यह सब आपस में relate करके याद कर लीजिया schedule m3 good manufacturing practice for medical devices schedule n schedule n याद करने के लिए सिर्फ आफ need याद रखिए need नीड मानी क्या होता है आवश्रक्ता तो minimum requirement for running pharmacy यानि minimum required for running pharmacy pharmacy running करने के लिए क्या क्या आवश्रक्ता है यह इसके अंतरगत आता है तो schedule n and for need need से आपको याद आई जाएगा minimum requirement for running pharmacy यह भी आप कभी नहीं बुलाएंगे अब schedule o schedule o को याद करने के लिए सिर्फ डिटॉल याद रख लीजिए schedule o और डिटॉल डिटॉल में भी हो रहा है schedule o related to डिटॉल अब डिटॉल क्या होता है दोस्तों disinfectant तो सीधा आपको याद रखना है standard for disinfectant fluids example डिटॉल फिनॉल लाइजॉल जितने भी होते हैं schedule o के अंतरगत आते हैं चलिए ये भी आपको याद रहेगा schedule P schedule P याद करने के लिए आप याद रखिए periods okay schedule P याद रखिए periods यानि life periods of drugs example जैसे की MPC 36 months इसका life period होता है ठीक है और Cloram Phenicol का life period कितना होता है 60 months I hope that ये भी आप कभी नहीं पूल पाएंगे schedule P means periods यानि life periods of drugs और ये दोनों important कई exam में पूछे गएं कि MPC lean का life period क्या होता है तो MPC lean का 36 months Cloram Phenicol का life period कितना होता है 60 months चलिए अब next schedule देखते है schedule P1 schedule P यानि periods और P1 packing schedule P periods और schedule P1 को packing से याद रखिए तो P1 के अंतरगत क्या आता है packaging size of drugs okay packaging size of drugs schedule Q schedule Q को याद करने के लिए आप याद रखिए color schedule Q Q4 color याद रखिए okay तो schedule Q के अंतरगत क्या आता है list of dyes and colors used in cosmetic preparations बस आप schedule Q को color से related कर दीजिए चीक है तो list of dyes and colors used in cosmetic preparations जहाँ भी dyes and colors का use होता है तो वहाँ पर schedule Q okay चलिए next देखते हैं schedule R schedule R schedule R schedule R को relate कर दीजिए rubber से schedule R को याद करने के लिए आप rubber याद रखिए rubber याद रखिए rubber याद रखिए standard for mechanical contraceptives easy condoms तो condoms किसका बना होता है rubber का तो आपको यह याद रखने की ज़रूत नहीं है अब आपको याद हो जाएगा schedule R related करिए rubber से standard for mechanical contraceptives easy condoms condoms होना होता है rubber का I hope that schedule आप नहीं भूल पाएंगा चलिए next देखते हैं schedule S schedule S को याद करने के लिए आप S4 सुन्दर याद रखिए तो दोस्तो हम सुन्दर किस चीज़ से दिखते हैं cosmetic preparations का यूज करके ही हम सुन्दर बनते हैं okay schedule S के अंतरगत क्या आएगा standard for cosmetic preparations schedule S for सुन्दर और सुन्दर किस से दिखते हैं cosmetic preparations से standard for cosmetic preparations चलिए next schedule देखते हैं schedule T schedule T को याद करने के लिए आप सिर्फ T for tree याद रखिए okay इसके अंतरगत देखते हैं यूनानी medicines तो दोस्तो आयरुवेदिक सिद्धा यूनानी यह सभी हमें किस से प्राप्त होती हैं tree से तो इसलिए tree याद रखना है tree याद रखेंगे तो tree से related आपको याद रखना है ASU ASU मतलब आयरुवेदिक सिद्धा यूनानी बस आप tree याद रखेगा या आपको ASU अपने आप ही याद आ जाएगा good manufacturing practice for आयरुवेदिक सिद्धा यूनानी medicines यह तीनों ही आयरुवेदिक सिद्धा यूनानी हमें प्राकरतिक source यानि tree से प्राप्त होती है चलिए schedule you schedule you याद करने के लिए आप एक sentence याद रखिए you should have records यानि schedule you याद करने के लिए सिफ एक sentence याद आना चाहिए आपको you should have records यानि आपको records रखने चाहिए schedule you के अंतरगत आता है analytical records of drug during sale, import and export दो schedule एक के अंतरगत के आते हैं analytical records आते हैं during sale import and export चलिए next देखते हैं schedule B schedule B याद करने के लिए सिर्फ आप याद रखिए very important schedule B very important यानि बहुत important है important से आपको याद आ जाना चाहिए important से patent important patent दोनों को relate कर लीजिए very important याद आना चाहिए patent schedule B list of patent and propriety medicines okay list of patent and propriety medicines schedule B के अंतरगत list of patent and propriety medicines होती है okay चलिए next देखते है schedule W schedule W को याद करने के लिए आप एक नाम याद रखिए W gen जैसे कि राकेश जैन हो गया नाम होते हैं तो ऐसे ही एक नाम याद रख रख लीजिए आप डबलू जैन अभी इसके अंतरगत देखते हैं क्या होता है list of generic drugs ठीक है तो W gen gen 4 याद रखिए generic ओके तो list of generic drugs example जैसे कि analgene chlorpromagine aspirin schedule W के अंतरगत generic list आती है जिन drugs को हम generic नाम से जानते हैं list of generic drugs जैसे कि analgene chlorpromagine aspirin ETC चलिए next देखते हैं schedule X schedule X आपको पता भी होगा schedule X याद रखिए schedule X तो अपने आप में ही एक symbol है danger का schedule X यानी cross तो यह किसका symbol है danger का और danger means आप जानते हैं खतनार तो इसके अंतरगत क्या आती है list of narcotic and psychotropic substances यानी आप जानते हैं narcotic and psychotropic substances कितने harmful होते हैं तो यह आते हैं जैसे कि dizepalm, amphetamine, cecobarbital तो आप schedule X तो आप कभी भूल नहीं पाएंगे schedule X यानी danger और danger ड्रवाई हैं आप जानते हैं dizepalm, amphetamine, cecobarbital अगर थोड़ी भी overdays हो जाएं तो danger ही danger है यह तो आपको याद ही होगा okay schedule X के अंतरगत narcotic sedative and psychotropic and habit forming drugs आती हैं okay next देखते हैं next हमारा last schedule है schedule by schedule by तो याद करने के लिए आपको सिफ इतना याद रखना है योक और योक क्या होता है animal तो आप जैनते ही है योक का नाम तो नहीं होगा आपने योक क्या है animal है तो इसके अंतरगत क्या आता है guidelines for clinical यानि guidelines for clinical trials of animals okay schedule वाई देखते ही आपको याद आना चाहिए योक और योक क्या होता है animal और animal याद आते ही आपको आना चाहिए clinical trial ठीक है guidelines for clinical trials of animals तो दोस्तो हम सारे schedules आपको बता चुके हैं दोस्तो जादा तर most important हमने आपको trick के माद्यम से बताए हैं और बाकी जो schedules बते हैं बच्चे हैं दो चार जो भी वो आपको याद करने हैं याद कर लेंगे आपको सारे schedules याद हो जाएंगे दोस्तो एक बार इसको आप note जरूर कर लिए जाए कहीं और बस दो तीन बार repeat करिएगा I hope that आप life में कभी भी schedules को नहीं बूल पाएंगे तो दोस्तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ हो तो please like, share and subscribe जरूर कीजएगा और दोस्तो comment जरूर कीजएगा कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा और हाँ दोस्तो next वीडियो आप किस topic पर जाते हैं comment जरूर करिएगा दोस्तो क्योंकि दोस्तो आपके comment करने से हमें motivation मिलता है और हम next वीडियो जल्दी लेकर आएंगे ओके, thank you for watching